bollywood के लिए पिछला एक साल कुछ ठीक तरीके से गुजर नहीं रहा है। अलग अलग तरीके से उनके सामने मुसीबतें आती जा रही हैं, चाहे वो कोविड हो, चाहे वो पब्लिक का बॉयकॉट हो या फिर थिएटर्स का ना खुल पाना हो। और दर्शक तो वैसे भी थोड़े से नाराज़ हुए बैठे ही हैं। और लेकिन सबसे बड़ी बात, एक जो सहारा इनका बचा था वो था ओटीटी प्लेटफॉर्म, लेकिन उस पर भी पब्लिक ने इस तरीके से अब उनकी मूवीज़ को देखना शुरू किया है कि अगर movie घटिया लगती है तो पंद्रह मिनट में ही लोग movie देखना बंद कर देते हैं। और इसके बाद जो पब्लिक रिव्यू सामने आते हैं, चाह कर भी जो film के मेकर्स होते हैं वो उस चीज़ को संभाल नहीं पाते। अब हाल ही में Alia Bhatt को लेकर कई सारी खबरें उड़ी। पिछले साल जो उनकी सड़क टू रिलीज़ हुई थी उसको लेकर तो काफ़ी ज़्यादा विवाद हुआ था और सबसे ज़्यादा डिसलाइक किए जाने वाला ट्रेलर भी उनकी movie का बन गया था। अब इस साल एक नए साल के साथ, नई उम्मीद के साथ उन्होंने काम करना दोबारा शुरू किया। उनको लग रहा था कि भाई इस बार सब कुछ शायद ठीक ठीक चला जाएगा, लेकिन गंगूबाई कठियावाड़ी में कई सारी विवाद सामने आना शुरू हो गए। जब से movie का डिक्लेरेशन हुआ है उस तब से ही उसके साथ कई सारे विवाद जुड़ गए थे। लेकिन अब जो नई बात सामने आ रही है वो काफ़ी ज़्यादा दिल दहलाने वाली है और चौंकाने वाली है, क्योंकि हर मेकर चाहता है कि उसकी movie ज़्यादा से ज़्यादा कमाई करे और सबसे ज़्यादा कमाई का एक ज़रिया जो है वो है पब्लिक रिव्यू से मिलने वाले थिएटर्स। मतलब अगर थिएटर्स में movie रिलीज़ नहीं होती है तो एक बहुत बड़ा घाटा film के मेकर्स को उठाना पड़ता है। और सबसे बड़ी बात, रिव्यू भी उस तरीके से मिल नहीं पाता जिस तरीके से मिलने चाहिए या फिर जिस तरीके से एक्सपेक्ट किया जाता है वैसे रिव्यूज़ नहीं मिल पाते। अब Alia Bhatt और Sanjay Leela Bhansali की अपकमिंग film गंगूबाई कठियावाड़ी का सभी को इंतज़ार है। सभी को इंतज़ार है ऐसा तो नहीं कह सकते, कई लोग हैं जो कि इसको डिसलाइक करने के लिए बैठे हुए हैं। देश भर में coronavirus की दूसरी लहर के बाद इस film की रिलीज़ को लेकर अटकलें शुरू हो गई। गैंगस्टर ड्रामा film गंगूबाई कठियावाड़ा में Alia Bhatt के अवतार को देखने के लिए फैंस का बेसब्री से इंतजार चल रहा है। इसके रिलीज़ का इंतजार कर रहे हैं सभी लोग। इस film का टीजर 24 फरवरी को जारी किया गया था, जिसमें Alia Bhatt को देखने के बाद हर कोई उनके अभिनय की तारीफ करते थक नहीं रहा था। अब फैंस को इस film की रिलीज़ का इंतजार है। गंगूबाई कठियावाड़ी film 30 जुलाई 2021 को रिलीज़ होनी है, लेकिन कोविड संक्रमण की दूसरी लहर के चलते अनुमान लगाए जा रहे हैं कि अब film ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ की जाएगी। bollywood हंगामा की खबर की माने तो film के निर्देशक Sanjay Leela Bhansali को गंगूबाई कठियावाड़ी के ओटीटी पर रिलीज़ के लिए मोटी रकम ऑफर की गई है। गॉसिप्स हैं कि ये इतनी रकम है कि इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। bollywood हंगामा ने अपने सूत्रों के हवाले से बताया कि film गंगूबाई कठियावाड़ी को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ करने के लिए एक बड़ी रकम मिल रही है। कोविड संक्रमण की दूसरी लहर से जो हालात सामने आए हैं और ओटीटी के लिए ऑफर की जा रही रकम के चलते Sanjay Leela Bhansali film को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ करने का विचार कर सकते हैं। coronavirus के चलते देश भर के सिनेमा हॉल पर एक बार फिर से ताले डल गए हैं। इसके साथ ही लोग भी सिनेमाघरों में जाकर film देखने से कतरा रहे हैं। ऐसे में Sanjay Leela Bhansali गंगूबाई कठियावाड़ी को ऑनलाइन रिलीज के बारे में सोच रहे हैं। कोरोना की दूसरी लहर पहले से भी ज़्यादा तेज़ी से फैल रही है। महाराष्ट्र, दिल्ली, यूपी, मध्य प्रदेश, राजस्थान जैसे हिंदी भाषी के बड़े राज्यों में कर्फ्यू जैसे हालात हैं। ऐसे में 30 जुलाई को गंगूबाई कठियावाड़ी के सिनेमाघरों में रिलीज़ होने की संभावना बहुत ही कम दिखाई पड़ रही है। अगर ये film सिनेमाघरों में रिलीज़ होती भी है तो लोग वहाँ पर जाकर movie देखने का चांस कम ही लेंगे। ऐसे में बड़े पर्दे पर film का 30 जुलाई को रिलीज़ होना काफ़ी मुश्किल दिखाई दे रहा है। Sanjay Leela Bhansali ने film गंगूबाई काठियावाड़ी को सिनेमाघरों के हिसाब से बनाया था। वे इसी कहानी पर आधारित वेब सीरीज हीरा मंडी बनाने वाले थे। अब कोरोना के ताज़ा हालात के बाद ये film को ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज हो सकती है। ऐसे में वेब सीरीज़ के प्रोजेक्ट पर विराम लगना तय दिख रहा है। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।